सिरोंचा नगर पंचायत द्वारा फैलाया जा रहा है प्लास्टिक का प्रदूषण, नहीं किया गया डंपिंग यार्ड का निर्माण। 2014 से 2022 तक नहीं बन पाए इन डंपिंग यार्ड। हर साल उठा रहे हैं करोड़ों रुपए सरकारी निधि से। सिरोंचा मुख्यालय द्वारा पिछले कई वर्षों से कचरा सफाई के नाम पे ठगी की जा रही है। हर साल सूखा कचरा और गीला कचरा का बंदोबस्त करने सरकार द्वारा संस्था को करोड़ों रुपए का ठेका दिया जाता है, जो प्रशासन के अंतर्गत काम करता है। पर सिरोंचा के एक नगर पंचायत प्रशासन द्वारा सरासर अनदेखी के चलते संबंधित ठेकेदार सरकार को लाखों का चूना लगा रही हैं। कानून को ताक पर रख पूरे गांव का प्लास्टिक कचरा एक खुले मैदान में जमा किया जा रहा है, जिसके चलते प्लास्टिक का कचरा हवा से उड़कर आजू बाजू के परिसर में फैल रहा है। नगर पंचायत द्वारा जिस जगह पे कचरा पेटी इकट्ठा की जा रही है, वहां से कुछ ही दूरी पर रामानुजपुर गांव और पूर्व की ओर मॉडल स्कूल और केजीबीवी स्कूल और हॉस्टल भी है। धन कचरे का सही तरीके से बंदोबस्त नहीं होने की वजह से इस इलाके में बारिश के दिनों में गंदी बदबू और संसर्ग जन्य रोग बीमारी फैलने की संभावना हो सकती है। आसपास का परिसर प्लास्टिक और गीले कचरे की वजह से बदबूदार हो गया है। नगर पंचायत के प्रशासकीय अधिकारियों की उदासीनता की वजह से चारों तरफ गंदगी का आलम पसरा है। 2016 में प्लास्टिक के विरोध में नगर पंचायत के तत्कालीन मुख्याधिकारी भरत नंदनवार ने मुहिम चलाई थी। तब तक प्रतिबंध प्लास्टिक में कमी नजर आई, पर मौजूदा नगर पंचायत शासन और प्रशासन दोनों ही सरकारी कानून कायदों का कचरा कर रही हैं। घन कचरे के नाम से करोड़ों की लूट हो रही है। नवनिर्वाचित पार्षदों की उदासीनता। हाल ही में नगर पंचायत के चुनाव हुए थे। कुल प्रभाग सत्रह थे, जिनमें से दस प्रभागों में आविस तो पांच में राष्ट्रवादी, दो में सेना के पार्षद चुने आए हैं। आविस बड़ी राजनीतिक पार्टी बन के उभर के आई। लोगों में विश्वास के साथ एक पक्ष के हाथ में सत्ता सौंपी गई ताकि गांव का कुछ कायाकल्प हो, लेकिन नगर पंचायत कार्यालय में इक्का दुक्का नगर सेवक ही कभी कभार नजर आते हैं। महीने में एक बार सभा होती है और वह पूरा दिन आपसी मतभेद और कार्य प्रणाली पर बहस में पूरा दिन निकल जाता है। ऐसे में जनता की समस्याओं की तरफ ध्यान देने में असमर्थता नजर आती है। BCN news अहेरी से आसिफ पठान की रिपोर्ट।